कहते हैं दुविधा में दोनों गए, माया मिली न राम। चीन के गढ़ में घुसकर भारत ने अब वो काम कर दिया है जो चीन सोच ही नहीं सकता था। और चीन की छोड़िए, भारत की पुरानी सरकारें इस काम के नाम से ही हाथ जोड़ लिया करती थी। वहीं दूसरी तरफ पीओके के बारे में आई बड़ी खबर। भारत के साथ में पीओके के लिए आया वह देश जिसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता है। यह मुस्लिम देश अब भारत के साथ खड़ा है और पाकिस्तान के खिलाफ। और बड़ी बात यह है कि इस देश के पास वह ताकत है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत मायने करती है, यानी कि भारत का पीओके लेने का रास्ता अब बिल्कुल साफ हो गया है। जानेंगे आखिर क्या है मामला। वहीं दूसरी तरफ तुर्की France की लड़ाई में अब कूद गया है भारत। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक वक्त था जब अरब देशों में पाकिस्तान की तूती बोलती थी और अरब देशों को दिखला दिखला कर भारत को डराने की कोशिश करता था। और वह समय ऐसा था जिसमें अरब देशों की राजनीति में भारत काफी पीछे था। हालांकि इसे आप कांग्रेस की गलत नीतियां ही कहेंगे, क्योंकि जिस प्रधानमंत्री मोदी के बारे में यह कहा गया था कि उनके सत्ता पर आते ही अरब देशों के साथ-साथ मुस्लिम देशों के साथ उनके संबंध खराब हो जाएंगे, भारत के रिश्ते बिगड़ जाएंगे, ठीक उसका उल्टा हुआ। और कई मुस्लिम देशों ने तो अपने सर्वोच्च सम्मान से प्रधानमंत्री मोदी को नवाजा भी और वहीं रिश्ते भी इतने मजबूत हो गए कि अब पाकिस्तान की जगह नहीं रह गई है। अरब देश वही है, पाकिस्तान वही है, भारत वही है, लेकिन रिश्ते बदल चुके हैं। ठीक ऐसी ही विदेश नीति थी कांग्रेस की अफ्रीका के मामले में भी। कांग्रेस ने पहले ही हाथ खड़े कर रखे थे। उसका कहना था कि अफ्रीका में पहले से चीन पैर जमा चुका है, ऐसे में अफ्रीका में प्रवेश कर पाना भारत के लिए नामुमकिन है। उस समय यह भी कहा गया कि अफ्रीका चीन का गढ़ है और अफ्रीका के अंदर घुसकर चीन को बाहर निकालने की कोशिश भी करना बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन ये कहने वाले ये भूल गए कि कोशिश करने वाले की हार नहीं होती।
अब देखिए दिशा और दशा दोनों बदल रही है। वही अफ्रीका, वही भारत और वही चीन। लेकिन अब अफ्रीका में चीन का विरोध हो रहा है और भारत को बड़ा राजनीतिक समर्थन मिल रहा है। अफ्रीका में न सिर्फ भारत घुस रहा है, बल्कि अब अफ्रीका के कई देशों के साथ अपनी डिफेंस डील करने जा रहा है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है मोरक्को के साथ होने वाली बड़ी डिफेंस डील। दरअसल भारत रक्षा सूत्रों में एक बहुत बड़ी डील करने जा रहा है अफ्रीका के साथ। अफ्रीका आज तक चीन से हथियारों को खरीदा करता था, लेकिन चीन के हथियार अक्सर धोखा दे देते थे। वहीं रूस के हथियारों की बात करें तो वो भरोसेमंद तो होते थे, लेकिन वो काफ़ी महंगे होते थे, जिनको लेना बस की बात नहीं होती है। ऐसे में अब जब भारत हथियारों के व्यापार के क्षेत्र में उतरना चाहता है तो भारत को बहुत ही ज़्यादा समर्थन मिल रहा है अफ्रीका से। और इस डिफेंस डील के तहत भारत अब अपने हथियारों को बेचेगा अफ्रीका में। वैसे एक तरफ भारत ने कजाकिस्तान के साथ रक्षा सौदा किया है, तो वहीं दूसरी तरफ अब अफ्रीकी देशों के साथ करके चीन को एक बड़ा झटका दे रहा है। वहीं दूसरी तरफ भारत को एक बहुत बड़ा मौका मिल गया है और वह मौका है पीओके को वापस भारत में शामिल करने का। और ये मौका किसी और ने नहीं दिया है, बल्कि उसने दिया है जो आज तक कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का आंख बंद करके समर्थन करता था, और वह देश सऊदी था। सऊदी अरब के समर्थन के बल पर पाकिस्तान ने कश्मीर मुद्दे को जिंदा रखा था। और सऊदी अरब के समर्थन का मतलब है ओआईसी के मुखिया होने की वजह से ओआईसी के ज़्यादातर अमीर अरब देशों का जो ये संगठन है उनका समर्थन पाकिस्तान को मिलना। खासकर ये अमीर देश पश्चिमी जगत में अपना प्रभाव रखते हैं। लेकिन पिछले तीन चार सालों में भारत की विदेश नीति काफ़ी कुछ बदल चुकी है और भारत के रिश्ते अरब के साथ बहुत ही अच्छे हो गए हैं। सऊदी अरब ने अब एक तरह से दिवाली का उपहार दिया है भारत को। भारत को मौका दिया है कि भारत पीओके पर वापस अपना कब्जा कर सके। दरअसल अगले महीने जी ट्वेंटी की मीटिंग होने वाली है सऊदी अरब में, और सऊदी अरब ने इसकी निशानी के तौर पर एक नोट जारी किया है। और इस नोट में खासियत यह है कि इस नोट के पीछे पूरी दुनिया का मानचित्र दिखलाया गया है, जिसमें अलग-अलग रंगों से अलग-अलग देशों को दिखलाया गया है। और बड़ी बात यह है कि इस मानचित्र में पाकिस्तान के मानचित्र में कहीं भी पीओके, कश्मीर या गिलगित बाल्टिस्तान को साथ में नहीं दिखलाया गया है। ये खुद में बहुत बड़ी बात है। जहां पाकिस्तान अपना नया नक्शा, नया मानचित्र जारी करके यह बतलाने की कोशिश करता है कि वह भारत के और भी भूभागों पर दावा रखता है, तो वहीं सऊदी अरब ने उसके मानचित्र को संशोधित करके अपने नोट में जो दिखलाया है वह भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। ऐसे में यह साफ हो रहा है सऊदी अरब पाकिस्तान के पीओके या कश्मीर के मुद्दे पर समर्थन नहीं कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ भारत की तरफ से आया बड़ी खबर, वो भी तुर्की और France की लड़ाई के बीच में। वैसे तो ज़्यादातर इस तरह के मामलों में भारत शांत रहता है, लेकिन जिस तरह से France खुलकर भारत के समर्थन में आया है चीन के खिलाफ, वैसे ही तुर्की के खिलाफ भारत भी खुलकर France के समर्थन में आ गया है और विदेश मंत्रालय की तरफ से अपने विचार रखे गए हैं, यानी कि आधिकारिक तौर पर ये कहीं इधर-उधर से खबरें नहीं आई हैं, बल्कि आधिकारिक तौर पर भारतीय विदेश मंत्रालय ने तुर्की के खिलाफ France को अपना समर्थन दिया है। और इस पत्र में साफ-साफ लिखा गया है कि France के राष्ट्रपति मैक्रोन के ऊपर जो व्यक्तिगत हमले किए जा रहे हैं वो निंदनीय हैं। साथ ही साथ जिस तरह से France में टीचर के साथ हुआ वह भी बहुत ही ज़्यादा निंदनीय है। आपको बता दें, हालांकि कई मुस्लिम देशों में France के राष्ट्रपति मैक्रोन के खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं उनके बयान के बाद, लेकिन कहीं ना कहीं मैक्रोन पर व्यक्तिगत हमला, जैसे कि तुर्की के अर्दोगन ने यह कह दिया कि उन्हें मानसिक इलाज की जरूरत है, पाकिस्तान ने ये कह दिया मैक्रोन नासमझ हैं, ये सचमुच में निंदनीय है। लेकिन बड़ी बात यह है कि भारत अब खुलकर France के साथ आ गया है। वैसे आपको क्या लगता है, France का साथ देकर भारत ने सही किया या फिर गलत किया? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।